पूरी बॉड़ी को गोरा, साफ और कोमल करना पसंद करते हैं पूरी बॉड़ी को गोरा करने के दो तरीके हैं पहला, आप घर पर नैच्छरल चीजों का लेब बना कर पूरी बॉड़ी पर लगा सकते हो और दूसरा, आप इसके लिए फैरनस सोप का यूज कर सकते हो, गोलिया या कैपस्यूल खा सकते हो, या फिर इंजेक्शन लगवा सकते हो इस वीडियो में मैं आपको दोनों तरीके समझाऊंगी, फिर जो भी आपको अच्छा लगे वो आप कर सकते हो वैसे प्रिंसिपल के तौर पर मैं चाहती हूँ कि जैसा रंग भगवान ने हमें दिया है, उस से हम संतुष्ट रहें और सकिन की अच्छी देख भाल करके उसे साफ, कोमल और चमकदार रखें पर फिर भी गोरे होने की चाह में कई लोग इपनी सकिन को खराब कर लेते हैं, इसलिए यहाँ पर मैं आपको गोरे होने के सबसे सही, सरल और सुरक्षित तरीके बता रही हूँ पहले कुछ नैच्रल सकिन को गोरा करने वाले लेप को बनाने के तरीके बताती हूँ इन्हें आप घर में उपलब चीजों से बना सकते हो, इन्हें बनाने में ज़्यादा पैसे खर्च नहीं होते, कोई ब्यूटी पारलर जाने की जरूरत नहीं है, ना ही किसी डॉक्टर से परची लिखवाना है गर्मी के दिनों में ये लेप लगाने से सकिन साप, सुन्दर और कोमल रहती है और पूरे शरीर में ठंडग भी पैदा करती है इसमें पहला है दही, ओट मील, शहद और हल्दी का लेप इसको बनाने के लिए एक कप दही, दो बड़े चमच भरकर, वेकर्स या सफोला के ओट्स, एक बड़ा चमच शहद और आधा छोटा चाय का चमच हल्दी इन सब चीजों को एक काँच के बोल में अच्छी तरह मिलाकर एक घटे तक सोख होने दें फिर मिक्सी में डाल कर या एक चमच से अच्छी तरह से मिक्स करें यदि आपको एक मिक्सर गाड़ा लगता है तो दो तीन चमच दूद मिलाकर इसको पतला कर सकते हो इसके बाद अच्छी तरह से नहा कर इस पेस्ट को पूरी बॉड़ी पर मल लें और रहने दें जब ये सूख जाए तब एक मुलायम कपड़े से धीरे धीरे रगड़ कर इसको निकालें फिर सादे पानी से नहा कर एक अच्छा मॉइस्टिराइजर या प्यॉर नारियल का तेल पूरी बॉड़ी पर लगा लें ये हपते में दो या तीन बार करते रहने से स्किन का रंग हलका होगा और वो एकदम सॉफ्ट रहेगी इस लेप को सैंसिटिव स्किन वाले लोग भी लगा सकते हैं क्यूंकि इसमें जो ओट्स मिलाई जाते हैं वो स्किन से डेड सेल साफ करते हैं और स्किन को हर तरह के एरिटेशन और एलर्जी से बचाते हैं जिन लोगों की स्किन ड्राए रहती है वे लोग इस मिक्स्चर में एक बड़ा चम्मच वर्जिन कोकनट ओईल या शुद नारियल का तेल मिलाकर लगा सकते हैं इस तरह के लेप को रेगिलरली लगाने से स्किन हमेशा साफ, सुन्दर और कोमल रहेगी अब उन लोगों के लिए जो पूरी बॉड़ी की स्किन को गोरा करने के लिए साबुन, टैबलेट्स या इंजेक्शन का इस्तमाल करना चाहते हैं साबुन में कोजी केर स्किन लाइटनिंग सोप बाई वेस्ट कोस फार्मसियूटिकल वर्क लिमिटेड अच्छा है इसमें कोजी कैसेट और आर्ब्यूटिन हैं जो स्किन का रंग गोरा करते हैं और वाइटमिन ई भी है जो स्किन को सॉफ्ट रखता है ये साबुन आपको मेडिकल की दुकान पर और अमेजान पर भी मिल जाएगा इसके अलावा गलूटा थायोन जो हमारे शरीर में बनने वाला एक एंजाइम है और जो स्किन के कलर को भी हलका करता है उसके भी कई साबुन और क्रीम आपको मेडिकल शॉप और अमेजान पर मिल सकते हैं इसमें से जो आपको सूट करे वो आप यूज कर सकते हो जैसा मैं हर वीडियो में बताती हूँ कि चाहे नैचरल हो या मेडिकेटेड हर प्रोडक्ट हर किसी को सूट नहीं करता है इसके लिए कोई भी लेप, साबुन या क्रीम लगाने के पहले स्किन टेस्ट जरूर करना चाहिए पूरे शरीर का रंग हलका करने के लिए जो गोलियां खा सकते हैं और इंजेक्शन लगवा सकते हैं वे गलूटा थायोन के ही होते हैं ये टैबलेट्स और इंजेक्शन्स दोनों काफी महंगे आते हैं इन्हें क्वालिफाइड स्किन स्पेशलिस्ट डॉक्टर की सलह से और उनकी निगरानी में ही लेना चाहिए गलूटा थायोन कैसे काम करता है इसकी पूरी जानकारी का वीडियो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं यहाँ पर गलूटा थायोन की टैबलेट्स के नाम बता रही हूँ हेल्थ कार्ड की ट्रू बेसिक गलूटा थायोन एल कैप्सूल इसमें 500 मिलिग्राम गलूटा थायोन के साथ बायो टिन, वाइटमिन C, वाइटमिन E भी होता है दूसरी है जी एन सी एल गलूटा थायोन 500 मिलिग्राम 60 कैप्सूल तीसरी गलूटा थायोन 1000 विट एसकॉर सी मार्किटेड बाइडरोइट बायोमेड यह कैप्सूल आप एक दिन में एक किसी भी टाइंग ले सकते हैं यह कैप्सूल आपको मेडिकल शॉप पर या एमेज़ॉन पर भी मिल जाएंगी जहां तक इंजेक्शन का सवाल है आपको डॉक्टर की सला लिए बिना लेना मैं रेकमेंड नहीं करती हूँ फ्रेंड्स आशा है आपको मेरा वीडियो पसंद आया है और अपनी बॉडि को सही और सुरक्षित तरीके से गोरा करने में इस वीडियो से आपको मदद मिलेगी थैंक यू